सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर 5G इंडिया में जब आता है तो क्या 5G gaming में मतलब कि किस टाइप का होने वाला है 5G, क्या 5G gaming में अच्छा होगा या 5G gaming में ख़राब होगा। मुझे अभी तक जितना लगता है अभी प्रेजेंट के टाइम पे जो अगर 5G आता भी है तो अभी जो है 5G gaming के लिए जो है ख़राब होने वाला है, बट ये पूरा पूरी जो है 5G gaming के लिए ख़राब नहीं होने वाला है। अगर आप लोगों को ये भी जानना है कि आखिर 5G gaming के लिए अच्छा भी होगा एंड ख़राब भी होगा कैसे, तो आप लोग को वीडियो को जो है पूरा का पूरा एंड तक वॉच करना है। एंड मैं जो है सिर्फ इसमें free fire को जो है free fire गेम के बारे में नहीं बताऊंगा, मैं जो हूँ पूरे के पूरे GAMING कम्युनिटी के मतलब जितने भी सारे गेम्स हैं उनके लिए भी बताने वाला हूँ, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन मैं जो है दोनों गेम्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को जल्दी से जो है ऑफलाइन गेम्स के बारे में बता देता हूँ कि अगर 5G आता है तो ऑफलाइन क्या है, ऑफलाइन गेम्स के लिए अच्छा होगा या ऑफलाइन गेम्स के लिए ख़राब पड़ने वाला है। तो ऑफलाइन गेम्स के ऊपर तो 5G का जो है ज़्यादा कुछ खास मतलब कि वो रिएक्शन होने नहीं वाला है, क्योंकि ऑफलाइन गेम्स में बस आप लोग कह सकते हो कि 5G जो है ऑफलाइन गेम्स के लिए बढ़िया होने वाला है, क्योंकि जल्दी जल्दी जो है आप लोग ऑफलाइन गेम्स को जो है 5G के थ्रू डाउनलोड कर पाओगे। बट सिर्फ अच्छा ही नहीं ख़राब भी जो होने वाला है, क्योंकि ऑफलाइन गेम्स को तो आप जल्दी जल्दी डाउनलोड जरूर कर पाओगे, बट 5G जब स्टार्टिंग में आएगा जो उसके पैक्स होंगे वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो मतलब कि बहुत ही ज़्यादा हैवी कॉस्ट होगा उनका, उनका जो प्राइस है वो बहुत ही ज़्यादा होने वाला है शुरू शुरू में। तो यह तो हो गई ऑफलाइन गेम्स की बात कि ऑफलाइन गेम्स में तो ना ज़्यादा मतलब अच्छा होगा ना ज़्यादा ख़राब होगा, मतलब कि एक फिफ्टी फिफ्टी में जो बट के रह जाता है। तो फिर भी अगर हम एवरेज निकालते हैं लगभग ये अच्छा ही होगा, क्योंकि आप लोग को ज़्यादा अच्छा जो स्पीड देखने को मिलेगा। तो अब बात कर लेते हैं हम ऑनलाइन गेम्स की कि अगर हमें 5G देख, जब देखने को मिलेगा इंडिया में तब क्या ये ऑनलाइन गेम्स के लिए अच्छा होगा। मेरे को जितना लगता है तो 5G जो है वो ऑनलाइन गेम्स के लिए उतना ज़्यादा अच्छा नहीं होने वाला है स्टार्टिंग में, क्योंकि आप लोगों भी अच्छे से जानते ही होंगे कि जब 5G इंडिया में शुरुआती टाइम पे आएगा तब जो उसका कॉस्ट यानी कि उसका जो प्राइजेस है, पैक का जो प्राइजेस है वो बहुत ही जो है ज़्यादा रहने वाला है। एंड आप लोग यार ये भी समझो कि अगर वो कॉस्ट ज़्यादा होता है फिर भी अगर कोई बंदा उसको देख भी लेता है, बट कॉस्ट के हिसाब से आप लोग समझ सकते हो कि अगर आप लोग एक जी बी वाला पैक भी जो है भरवाते हो तो उसमें आप लोगों को इंटरनेट स्पीड जो है इतना ज़्यादा देखने को मिलेगा कि आप लोगों को एक जी बी तो मतलब कि यार कुछ एक छोटा सा चीज़ हो जाएगा। एक जी बी तो आप लोगों के लिए भाई दो से तीन घंटा भी चलना मुश्किल है एक गेम। आप लोगों को गेम के हिसाब से जहाँ पे आप लोगों को अगर फिफ्टी के बी पी एस का ज़रूरत पड़ता होगा वहाँ पे आप लोगों को पाँच सौ से ज़्यादा पाँच सौ के B P S one M B P S तक का स्पीड मिलेगा। आप लोगों का पिंग तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सही चलने वाला है। पिंग तो मतलब कि आप लोगों को पिंग का तो कोई टेंशन नहीं लेने लेने का ज़रूरत है। आप लोग कह सकते हो भाई ये तो वाईफाई से भी अगर घर में ब्रॉडबैंड लगा हुआ अगल बगल का, भाई उससे भी ज़्यादा जो अच्छा पिंग हमें 5G में देखने को मिल रहा है।
स्पीड जो है आप लोगों को उसमें तो कोई टेंशन नहीं होगा, बस वो जो है कॉस्ट में जो आप उसका जो प्राइस है उसमें जो आप लोग को दिक्कत होने वाला है। एंड शुरू शुरू में जो है बहुत सारे बंदों को उससे भी दिक्कत होने वाला है कि बहुत सब लोगों के पास जो है वो 5G नहीं होने वाला है, 5G smartphone जो है नहीं होने वाला है बहुत सारे लोगों के पास। तो उसमें भी जो है शुरू शुरू में बहुत सारे लोगों को दिक्कत होगा, क्योंकि जब 5G smartphone होगा ही नहीं तो आखिर 5G चलाएंगे किस में। और एक और बहुत बड़ी बात ये भी होती है कि जब 5G India में आता है शुरुआती टाइम पे, तो क्या सच में जैसी स्पीड हम एक्सपेक्टेशन में रख रहे हैं तो क्या सच में हमें उसकी वैसी स्पीड मिलेगी? क्योंकि अब आप लोगों को भी जो है ये बात बहुत अच्छे से पता ही है कि जो 4G India में आया है वो अभी तक 4G ही तो है इंडिया में एकदम अच्छे तरीके से नहीं आ पाया है। एंड ये जो है बहुत ज़्यादा ही जल्दी जो है 4G to 5G की जनरेशन जो है वो बहुत ज़्यादा ही जल्दी जो है चेंज हो रहा है। तो क्या हमें जब 5G आता है तो क्या हमें अच्छा इंटरनेट कनेक्शन देखने को मिलेगा? अभी तक 4G में तो आप लोगों को पता ही कि उतना अच्छा भी हमें नेट नहीं देखने को मिला है। 4G के जो कनेक्शन थे वही जो इंडिया में उतने अच्छे से नहीं हुआ, तो क्या 5G आते ही जो है 5G वो तब आने के बाद ही जो है पता चलेगा कि अब जो 5G के कनेक्शन से वो कैसा है। तो मेरा अगर ओपिनियन आप लोग मानोगे तो जब 5G India में शुरुआती टाइम पे आएगा तब जो है वो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा GAMING के लिए, बट कभी ना कभी तो इंडिया में 5G को आना ही है। तो अभी अगर आएगा तो फिर धीरे धीरे वो जो है ठीक होते रहेगा एंड इन फ्यूचर जाके जो है हमें फिर थोड़ा टाइम बाद जो है 5G के जो प्राइजेस वगैरह हैं वो भी जो है हमें कम देखने को मिल जाएंगे। एंड अगर होता है कि शुरू में हमें नेटवर्क ख़राब देखने को मिलता है तो वो भी जो है हमें धीरे धीरे नेटवर्क भी ठीक देखने को मिल जाएगा। तो आज की वीडियो बस यहीं तक थी। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को भी जल्दी सेट मार देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।